हेलो स्टूडेंट, आज हम क्लास सेवन्थ वसंत भाग दो पाठ दो दादी माँ पाठ का अध्ययन करेंगे। दादी माँ पाठ लेखक द्वारा अपनी दादी से जुड़ी कुछ यादों का चित्रण यहाँ पर उन्होंने किया है। कमज़ोरी ही अपनी, पर सच तो यह है कि जरा सी कठिनाई पड़ने पड़ते बीसों गर्मी, बरसात और वसंत देखने के बाद भी मेरा मन सदा नहीं तो प्राय अनमना सा हो जाता, यानी उदास हो जाता। मेरे शुभ चिंतक मित्र मुँह पर मुझे प्रसन्न करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना देते और पीठ पीछे मुझे कमज़ोर और जरा सी प्रतिकूल, प्रतिकूलता यानी विपरीतता से घबराने वाला कहकर मेरा मजाक उड़ाते। मैं सोचता हूँ, अच्छा अब कभी उन बातों को नहीं सोचूँगा। किन बातों का? जब लेखक अपने गांव जाता और वहाँ पर जो वो गर्मी और बरसात और बसंत के जो दिन देखता, उन बातों को सोचकर वो उदास हो जाता। लेकिन अपने दोस्तों द्वारा उन बातों का मजाक बनाने के कारण उसने सोच लिया कि अब वो उन बातों के बारे में नहीं सोचेगा। ठीक है, जाने दो, सोचने से होता भी क्या है। पर बरबस मेरी आंखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान, शरद यानी शीत ऋतु में जब सूर्य की किरणें गिरती है उसके समान स्वच्छ शीतल किसी धुंधली छाया नाच उठती है, यानी लेखक के सामने एक चेहरा आ जाता है। मुझे लगता है जैसे क्वार के दिन, क्वार वो महीना है जब दिन तो गर्म होते हैं और रातें ठंडी होती है। जैसे ही वो दिन आते हैं तो मेरे गांव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है, यानी गांव के चारों ओर पानी ही पानी दिखाई देता है। दूर के सिवान से बहकर, सिवान, सिवान यानी गांव के बाहर की जो मिट्टी है उस मिट्टी में बहकर आए हुई मोथा और साई की अधगली घासें, एक प्रकार की जंगली घासें हैं, गेहूं और बन प्याज की जड़ें तथा नाना प्रकार की बरसाती घासों के बीच सूरज की गर्मी में खोलते हुए पानी में सड़कर एक विचित्र गंध छोड़ रहे थे। यानी जो गांव की मिट्टी में पानी के साथ बहकर जो जंगली घास के पौधे आए थे वो पानी में रहने के कारण गल गए हैं और उनकी विचित्र सी बदबू आ रही है।
रास्तों में कीचड़ सूख गया है और गाँव के लड़के किनारों पर झाग भरे जलाशयों में धमाके से कूद रहे हैं। यानी जो आसपास जो पानी भर गया है, उसमें गाँव के जो बच्चे हैं वो कूद रहे हैं। अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती हैं, यानी हर मौसम की अपनी अपनी बात होती है। आषाढ़ में आम और जामुन न मिले। आषाढ़ गर्मी का मौसम, आकाश में बादल तो छाए रहते हैं, लेकिन और थोड़ी थोड़ी वर्षा भी होने लगती है। उस मौसम में आम और जामुन न मिले तो चिंता नहीं। अगहर में चिवड़ा, यानी रास्ते में मार्ग में जाते समय जो चिवड़ा मिलता है और गुड़ न मिले तो दुख नहीं। चेत, चेत यानी सर्दी का महीना में के दिनों में लाई के साथ गुड़ की पट्टी न मिले, गुड़ की पट्टी न मिले, यानी हर मौसम में मिलने वाली चीज़ न मिले, पर क्वार के दिनों में इस गंधपूर्वक झाग भरे जल में कूदना न हो तो बहुत बुरा लगता है। यानी लेखक ये चाहता है कि हर मौसम में खाई जाने वाली चीज़ें न मिले तो कोई बात नहीं, लेकिन क्वार के दिनों में इस झाग भरे जल में ना कूदे तो ये बहुत बुरा लगता है। मैं भीतर से हुड़क रहा था, यानी व्याकुल हो रहा था। दो एक दिन ही तो कूद सका था, नहा धोकर बीमार हो गया। लेखक उस पानी में कूदकर बीमार हो गए। हल्की बीमारी न जाने क्यों मुझे अच्छी लगती है। थोड़ा थोड़ा ज्वर, ज्वर यानी बुखार, सर में साधारण सा दर्द और खाने के लिए दिन भर नींबू और साबू। साबू यानी एक प्रकार का खाद्य पदार्थ है, लेकिन इस बार ऐसी चीज़ नहीं थी। ज्वर तो चढ़ा तो चढ़ता ही गया। रजाई पर रजाई और उतरा रात बारह बजे के बाद। यानी लेखक उस पानी में नहाकर ऐसे बीमार हुए कि उन पर बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। दिन में तो चादर लपेटे सोया था। दादी माँ आई, शायद नहाकर आई थी उसी जाग वाले जल में। लेखक की जो दादी थी वो भी उसी झाग वाले पानी में नहाकर आई थी। पतले दुबले स्नेह सने शरीर पर सफ़ेद किनारीहीन धोती। ये दादी का वर्णन है कि दादी दुबले पतले शरीर पर एक सफ़ेद किनारीहीन, यानी उस पर किनारी नहीं थी, एक धोती यानी साड़ी पहन रखी थी। सन से सफ़ेद बालों के, यानी उनके बाल भी सफ़ेद थे। सिरों पर संग टपके हुए जल की शीतलता और उनके बालों से टपकते हुए पानी सी शीतलता थी, यानी ठंडक थी। आते ही उन्होंने सर पेट छुए, यानी उन्होंने लेखक को देखा। आंचल की गांठ खोलकर किसी अदृश्य जो दिखाई नहीं देता है शक्तिधारी के चबूतरे की मिट्टी मुँह में डाली।
माथे पर लगाई। यानी लेखिका, लेखिक, लेखक की दादी के पास कुछ मिट्टी थी जो उन्होंने लेखक के मुंह में भी डाली और उनके माथे पर भी लगाई। दिन रात चारपाई के पास बैठी रहती। जहाँ लेखक सो रहे थे वहीं पर लेखक की दादी उनके पास चारपाई पर बैठी रहती। चारपाई यानी पलंग। कभी पंखा जड़ती यानी उनके लिए हवा करती, तो कभी जलते हुए हाथ पैर पर कपड़े से सहलाती। यानी हाथ पैर पर जब उनके बुखार से उनका शरीर जल रहा था तो हाथ पैर पर उनके कपड़े से उनको धीरे धीरे सहलाती। सर पर दालचीनी का लेप करती। दालचीनी एक प्रकार का मसाला है, गरम मसाला है, जो उसका लेप बनाकर दादी माँ उसके सिर पर लगाती। बीसों बार छू छू कर ज्वर का अनुमान करती और बार बार लेखक का चेहरा देखकर बुखार का अनुमान करती। हांडी में पानी आया कि नहीं, उसे पीपल की छाल से छोका कि नहीं, खिचड़ी में मूंग की दाल का एकदम मिल मिल तो गई, कोई बीमार के घर में सीधे बाहर से आकर तो नहीं चला गया, आदि लाखों प्रश्न पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान करती। दादी माँ को गवई गांव की पचासों किस्म की दवाइयों के नाम थे, यानी वो वैद्य का भी काम करते थे, करती थी। गांव में कोई बीमार होता उसके पास पहुंच जाती, यानी ले, और वहाँ भी वही काम करती। हाथ छूना, माथा छूना, पेट छूना, यानी जो दादी थी वो अगर उनको ये मालूम चल जाए कि गांव में कोई बीमार है तो वो वहाँ पहुँच जाती और वहाँ पर भी वही काम करती जो लेखक का कर रही थी। फिर भूत से लेकर मलेरिया, सरसाम, सनीपात, सरसाम एक बीमारी का नाम है, सनीपात, निमोनिया तक का अनुमान विश्वास के साथ सुनाती। महामारी और विषूचिका, विषूचिका एक प्रकार का बुखार है, के दिनों में रोज़ सवेरे उठकर स्नान के बाद लवंग, लवंग यानी लौंग और गुड़ मिश्रित जलधार, गूगल और धूप, ये सब काम दादी करती थी। सफाई कोई उनसे सीख ले। दवा में देर होती, मिश्री या शहद खत्म हो जाता, चादर या गिलाफ, गिलाफ तकिए का कवर नहीं बदले जाते तो वे पागल हो जाती। यानी वो उनको इतनी साफ सफाई पसंद थी कि जरा सा भी वो बिगड़ा हुआ काम देखती तो वो पागल हो जाती, यानी गुस्से से भर जाती। बुखार तो मुझे अब भी आता है, नौकर पानी दे जाता है, मेस महाराज अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबू, डॉक्टर साहब आकर नाड़ी देख जाते हैं। यानी लेखक अभी भी बीमार होता है, लेकिन पहले की तरह उसकी सेवा करने के लिए अब दादी नहीं है। और कुनेर मिक्सचर की शीशी की तिलाई से डर से बुखार भाग भी जाता है। यानी अब जो डॉक्टर साहब दवाई देते हैं उस दवाई के डर से बुखार भाग जाता है। पर न जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का जी नहीं करता।
किशन भैया की शादी ठीक हुई। उसी बीच किशन भैया की शादी का आयोजन हो गया। दादी माँ के उत्साह आनंद का तो क्या कहना। जैसे ही दादी माँ ने उसकी शादी की बात सुनी, वह उत्साह और आनंद से भर गई। दिन भर गायब रहती, सारा घर जैसे उन्होंने सर पर उठा लिया हो। यानी वो शादी वाले घर में चली जाती और वहीं पर सारा कार्य करती। पड़ोस पड़ोसी ने आती, बहुत बुलाने पर दादी माँ आती, बहन बुरा न मानना, कार परोज का घर ठहरा, यानी शादी ब्याह का घर ठहरा। एक काम अपने हाथ से न करूँ तो हो, होने वाला नहीं है। यानी दादी माँ को किसी पर विश्वास नहीं था, वो हर काम अपने हाथ से ही करना चाहती थी। जानने को तो ये सभी जानते थे कि दादी माँ कुछ करती नहीं है, पर किसी काम में उनकी अनुपस्थिति वस्तुतः विलंब यानी देर का कारण बन जाती है। यानी लोगों का ये मानना था कि अगर दादी माँ के हाथ से कोई काम नहीं हुआ तो उस काम में देर ज़रूर होगी। उन्हीं दिनों की बात है, एक दिन दोपहर को मैं घर लौटा। बाहरी निकसार में दादी माँ किसी पर बिगड़ रही थी, यानी बाहर के दरवाजे पर दादी माँ किसी को डांट रही थी। देखा पास के कोने में दुबकी रामू की चाची खड़ी है। दुबकी यानी छुपकर। सो न होगा धन्नो, यानी रामू की चाची का नाम धन्नो था। रुपए मैं सूद के आज दे दे, यानी जो धन्नो ने दादी से रुपए उधार लिए थे वो दादी सूद समेत मांग रही थी। तेरी आंखों में तो शर्म है ही नहीं, मांगने के समय कैसे आई थी। यानी दादी उसको ये डांट के कह रही है कि तुझे जब लेने आई थी तब तो तुझे शर्म नहीं, लेकिन अब तुझे देने में शर्म आ रही है। पैरों पर नाक रगड़ती फिरी, किसी ने एक पाई भी नहीं दी। अब लगी है आजकल करने, फसल में दूंगी, फसल में दूंगी, अब क्या तेरी खातिर दूसरी फसल कटेगी। यानी ले दादी उसे डांट रही है कि जब ज़रूरत थी तब तो ले गई, लेकिन अब देने में आनाकानी कर रही है। दूंगी मालकिन। तब धन्नो कहती है कि मालकिन मैं आपको पैसे दे दूंगी। रामी की चाची रोती हुई दोनों हाथों से आंचल पकड़े दादी माँ के पैरों की ओर झुकी और रामी की चाची ने दादी माँ के पैर पकड़ लिए। बिटिया की शादी है, आप न दया करेगी तो उस बेचारी का निस्तार कैसे होगा। यानी वो कहती है कि आप बेटी की शादी है, यदि आप मुझ पर दया नहीं करेगी तो उसका उद्धार कैसे होगा। हट हट, अभी नहा कर आ रही हूँ। दादी माँ ने पीछे हट गई।
जाने दो दादी, मैंने इस अप्रिय प्रसंग को हटाने की गरज से कहा, बेचारी गरीब है, दे देगी कभी। तब लेखक बीच में आकर दादी को रोक लेते हैं कि दादी इसको जाने दो, ये गरीब है और जब इसके पास होंगे तब ये दे देगी। चल चल, चला है समझाने। तब दादी लेखक को भी डांट देती है। मैं चुपके से आँगन की ओर चला गया। कई दिन बीत गए, मैं इस प्रसंग को एकदम भूल सा गया। और कई दिन बीत जाने के बाद लेखक जो धन्नो के साथ हुआ उस बात को भूल गया। एक दिन रास्ते में रामी की चाची मिली। वह दादी को पूतो फलो दूधो नहाने का आशीर्वाद दे रही थी। मैंने पूछा, क्या बात है धन्नो चाची? तो उन्होंने विह यानी व्याकुल होकर कहा, उरिन हो गई बेटा, उरिन यानी मुक्त हो गई। भगवान भला करे हमारी मालकिन का। यानी जो धन्नो थी वो दादी को आशीर्वाद दे रही थी कि इनकी वजह से मेरा भला हो गया और एक ऋण से मुक्त हो गई। कल ही आई थी, पीछे का सभी रुपया छोड़ दिया। ऊपर से दस रुपए का नोट देकर बोली, देखना धन्नो, जैसी तेरी बेटी वैसी मेरी। यानी दादी इतनी दयावान थी कि उन्होंने जो उसको रुपया दिया था वो भी माफ़ कर दिया और उसे दस रुपए का नोट और दे दिया और ये कहा कि जो तेरी बेटी है वो मेरी है, दस पाँच के लिए हंसाई ना हो, यानी कुछ पैसों के लिए अपनी हंसाई मत करना। देवता है बेटा, देवता, यानी धन्नो उसे भगवान का दर्जा दे रही थी। उस रोज़ तो बहुत डांट रही थी। मैंने पूछा, वह तो बड़े लोगों का काम है बाबू, रुपया देकर डांटे भी ना तो लाभ किया। मैं मन ही मन इस तर्क पर हंसता हुआ आगे बढ़ गया। किशन किशन के विवाह के दिनों की बात है। विवाह के चार पांच रोज पहले से ही औरतें रात भर गीत गाती, यानी विवाह का दिन आ गया। विवाह के चार पाँच दिन पहले गांव की औरतें इकट्ठी होकर रात भर गीत गाती है। विवाह की रात को अभिनय भी होता है, यानी नाटक भी होता है। यह प्राय एक ही कथा का हुआ करता है। उसमें विवाह से लेकर पुत्रोत्पत्ति तक की सभी दृश्य दिखाई जाती हैं। जो नाटक होता है वो शादी से लेकर जब उसके यहाँ पुत्र उत्पन्न होता है उन सारे दृश्यों को दिखाया जाता है। सभी पार्ट औरतें ही खेलती, यानी नाटक में जो पात्र होते हैं वो पात्र सारी औरतें ही निभाती है। मैं बीमार होने के कारण बारात में न जा सका। मेरा ममेरा यानी मामा का भाई राघव दालन में सो रहा था, यानी बरामदे में सो रहा था। औरतें उस पर आपत्ति की। दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्या पर्दा, लड़के का बरहा का मन एक सा होता है, यानी बालक जैसा ही होता है। मुझे भी पास ही की एक चारपाई पर चादर उड़ाकर दादी माँ ने चुपके से सुला दिया। बड़ी हंसी आ रही थी। सोचा कहीं जोर से हंस दूँ, भेद खुल जाएगा, निकाल बाहर किया जाऊंगा, क्योंकि वहाँ सब औरतें नाटक कर रही थी और जब उन औरतों को ये पता चलता कि मैं भी वहीं चारपाई पे सोया हुआ हूँ तो वो मुझे बाहर निकल निकाल निकाल देती, पर भाभी की बात पर हँसी रुक न सकी और भंडा फोड़ हो गया, यानी रहस्य उजागर हो गया। भंडा फोड़ यानी रहस्य उजागर हो गया। देबू की माँ ने चादर खींच ली। कहो दादी, यह कौन सा बच्चा सोया है? बेचारा रोता है, शायद दूध तो पिला दो। और लेखक की चोरी पकड़ी गई। हाथापाई शुरू यानी मारपीट शुरू हुई। दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्यों लगती है? सुबह के रास्ते में देबू की माँ बोली, कल वाला बच्चा भाभी। मैं वहाँ से जोर से भागा और दादी माँ के पास जाकर खड़ा हुआ। वस्तुतः किसी प्रकार का अपराध हो जाने पर जब हम दादी माँ की छाया में खड़े हो जाते हैं तो अभयदान मिल जाता है। यानी जैसे हमने कुछ अपराध किया है और हम लोग दादी के पास जाकर खड़े हो गए और अभयदान मिल गया, यानी हमें बिना किसी दंड के छोड़ दिया गया हो। स्नेह और ममता की मूर्ति दादी माँ की एक एक बात आज कैसी कैसी मालूम होती है। परिस्थितियों का वात्याचक जीवन में सूखे पत्ते सा कैसे नाचता है, यानी परिस्थितियाँ उनके जीवन में बराबर आती रही। इसे दादी माँ खूब जानती थी, यानी जीवन में परिस्थितियाँ कैसे आती है और उन्हें कैसे निपटा जाता है, ये दादी माँ अच्छे से जानती है, क्योंकि उनके जीवन में बहुत सी परिस्थितियाँ ऐसी आई थी और उन्होंने उसका सामना भी किया। दादा की मृत्यु के बाद से ही वे बहुत उदास रहती थी। संसा उन्हें धोखे की टट्टी मालूम होता था। दादा ने उन्हें स्वयं जो धोखा दिया, वे सदा उन्हें आगे भेजकर अपने पीछे जाने की झूठी बात कहा करते थे। दादी कहती है कि दादा ये कहते थे कि पहले मैं जाऊंगी और फिर वो मेरे पीछे आएंगे, लेकिन दादा ने उन्हें धोखा दे दिया और पहले वो मृत्यु को प्राप्त हो गए और दादी पीछे रह गई। दादा की मृत्यु के बाद कुकुरमुत्ते की तरह बढ़ने वाले, मुंह में राम बगल में छुरी वाले दोस्तों की शुभ चिंता में स्थिति और भी डामाडोल कर दी, यानी बिगड़ती गई। लोग अपने मुंह जैस जिसको जो लगता वो बात आकर दादी को कहता। दादा के साथ में दादी माँ के मना करने पर भी पिताजी ने अतुल संपत्ति व्यय की, पर घर में घर की तो थी नहीं। यानी जब दादा का श्राद्ध आया तो दादी ने पिताजी को बहुत मना किया कि श्राद्ध में इतना पैसा व्यय नहीं करना, लेकिन पिताजी उनकी बात नहीं माने और ये पूंजी घर पे तो थी नहीं, उन्होंने कर्जा लेकर श्राद्ध किया। दादी माँ अक्सर उदास रहा करती। माघ के दिन कड़ाके का झाड़ा पड़ रहा था, यह पछुआ का सन्नाटा और पाले की शीत हड्डियों में घुसी पड़ती। यानी सर्दी के दिनों में चारों ओर सन्नाटा और जब ठंडी हवाएं चलती तो सन्नाटा और अधिक मालूम होता। शाम को मैंने देखा दादी माँ गीली धोती पहने कोने वाले घर में से एक संदूक पर दिया जलाए हाथ जोड़कर बैठी है। उनकी स्नेह कातर आंखों में से मैंने आंसू कभी नहीं देखे थे। मैं बहुत देर तक उन, मन मारे उनके पास बैठा रहा। उन्होंने आंखें खोली। दादी माँ मैंने धीरे से कहा, क्या है रे, तू यहाँ आकर क्यों बैठा है? दादी माँ एक बात पूछूं, बताओगी ना? मैंने उनकी स्नेहपूर्ण आंखों में और देखा, यानी दादी माँ दुखी होकर एक संदूक के पास बैठ गई और उनकी आंखों से आंसू नहीं रुक रहे थे और लेखक ने ये आंसू पहली बार देखे थे। क्या है पूछ। तब दादी ने कहा कि पूछ, क्या पूछना चाहता है? तब लेखक उसे पूछते हैं, तुम रोती थी? दादी माँ मुस्कुराई, पागल, तूने कभी खाना भी नहीं खाया न, चल धो धोती तो बदल लो दादी माँ, मैंने कहा। लेकिन दादी उसकी बात को टाल देती है और उसको वहाँ से जाने के लिए कहती है, मुझे सर्दी गर्मी नहीं लगती बेटा। मैं वे मुझे खींचती रसोई में ले गई। जब लेखक ने उसको साड़ी बदलने के लिए कहा तो दादी माँ ने कहा कि मुझे सर्दी गर्मी नहीं लगती और वो लेखक को खींचकर रसोई में ले जाती है। सुबह मैंने देखा चारपाई पर बैठे पिताजी और किशन भैया मन मारे कुछ सोच रहे हैं। दूसरा चारा ही क्या है? बाबू बोले, रुपया कौन देता नहीं, कितने के तो अभी पिछले भी बाकी है। वे रोने रोने से हो गए। रोता क्यों है रे? दादी माँ ने उनका माथा सहलाते हुए कहा, मैं तो अभी हूँ ही। उन्होंने संदूक खोलकर एक चमकती सी चीज़ निकाली। तेरे दादा ने यह कंगन मुझे इसी दिन के लिए पहनाए थे। यानी जब कर्जा हो गया तो लोग उनको पैसे देना बंद कर दिया। क्यों? क्योंकि पहले के भी पैसे नहीं दिए थे, इसलिए लेखक के पिताजी दुखी थे। और ये देखकर दादी माँ भी उनका माथा सहलाती है और उन्हें हिम्मत बंधाती है और अपनी संदूक में से दादा द्वारा दिए गए कंगन निकाल कर उसे दे देती है। उनका गला भर आया। मैंने इसे पहना नहीं है, इसे सहेज कर रखती आई हूँ। और दादी कहती है कि मैंने इसे अभी तक नहीं पहना, इसको मैंने संभाल कर रखा है। यह उनके वंश की निशानी है। उन्होंने आंसू पोंछते कहा, पुराने लोग आगा पीछा सब सोच लेते थे बेटा। यानी उनके वंश की यानी पूर्वजों की निशानी है जो उन्होंने संभाल के रखी थी। जो पुराने लोग हैं वो अगला और पिछला यानी आने वाले समय का और जो चल रहा है सब सोच कर रखते थे। सचमुच मुझे दादी माँ श्रापग्रस्त देवी सी लग रही थी, जिन्होंने श्रापग्रस्त देवी सी यानी जो श्राप मिला था, जो कर्जा मिला था, उसको धुंधली छाया विलीन हो गई। जो लेखक के सामने जो छाया दिख रही थी दादी माँ की, वो लुप्त हो गई। मैंने देखा दिन काफ़ी चढ़ आया। पास के लंबे खजूर के पेड़ से उड़कर एक कौवा अपनी घिनौनी काली पाखें फैलाकर मेरी खिड़की पर बैठ गया, यानी अपने पंख फैलाकर वो लेखक की खिड़की पर आकर बैठ गया। हाथ में अभी भी किशन भैया का पत्र कांप रहा था, यानी किशन भैया ने जो पत्र लिखा था वो उसके हाथ में था और वो कांप रहा था। काली चींटियों सी कतारें धूमिल हो रही थी। आंखों पर विश्वास नहीं होता, मन बार बार अपने से ही पूछ बैठता, क्या सचमुच दादी माँ नहीं रही? यानी लेखक उनका विचार करते करते ही खो गया था और अब उसे लग रहा है कि दादी माँ मृत्यु को प्राप्त हो गई, यानी दादी माँ अब नहीं रही। इस कहानी में शिव प्रसाद सिंह ने अपने बचपन की यादों को लिखा है। इस पाठ को समझते हुए इन प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में नोट करें। प्रश्न एक, लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की और किन किन बातों की याद आ जाती है। प्रश्न नंबर दो, दादा की मृत्यु के बाद लेखक की घर की आर्थिक स्थिति क्यों खराब हो गई थी?